Hello learners, welcome back to my channel. आज की video में हम डिस्कस करने वाले हैं Middle_English_Literature की एक फेमस पोएम को, जिसका नाम है Piers Plowman. इसे लिखा था William_Langland ने, जो कि फोर्टीन सेंचुरी इंग्लैंड के एक वेल नोन पोएट थे। इस video में हम इस पोएम की समरी को डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले हम इस पोएम से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें जान लेते हैं। इसे 1370 एंड 90 के बीच में लिखा गया था एंड इस पोएम के थ्री वर्जन्स मिले हैं, version A, B and C. इन तीनों में से कौन सा मोर एक्यूरेट है हम इसके बारे में कुछ ज़्यादा नहीं कह सकते, क्योंकि ये एक पुराना टेक्स्ट है फोर्टीन सेंचुरी का, इसलिए कोई भी इसके बारे में श्योर नहीं। इनकी स्टोरीज में थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, लेकिन इनका थीम तो सेम ही है। कई क्रिटिक्स का ये भी मानना है कि इसी पोएम ने पेजेंट्स रिवोल्ट को एनकरेज किया था, जो कि 1381 में हुआ था। एंड पेजेंट्स कहते हैं स्मॉल फार्मर्स या लेबरर्स को। इन्होंने उस टाइम सोसाइटी को क्रिटिसाइज़ किया था क्योंकि सोसाइटी मॉरली डिके हो रही थी, चाहे वो कॉमन पीपल हों, रूलर्स हों या फिर क्लर्जीमैन हों, हर तरह के लोग मॉरली करप्ट हो रहे थे। ये पोएम उस टाइम की सोसाइटी पे कमेंट करती है, इसीलिए हम इसे सोशल सटायर भी कह सकते हैं। और दूसरी बात ये है कि ये पोएम ड्रीम विजन फॉर्म में लिखी हुई है, जो कि फोर्टीन सेंचुरी में पोएट्री की एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्म थी। एंड चौसर की कुछ इंपॉर्टेंट पोएम्स जैसे कि the book of duchess, the parliament of fowls भी इसी फॉर्म में लिखी हुई हैं। तो इस फॉर्म में राइटर्स स्टोरी को एक ड्रीम के रूप में पेश करते हैं। और थर्ड बात ये है कि ये एक एलिगरिकल पोएम है। अब एलिगरी एक ऐसी स्टोरी होती है जिसमें कि characters, figures, actions and events के थ्रू एक हिडन मीनिंग देने की कोशिश की जाती है। इसमें बेसिकली कुछ सिंबल्स होते हैं एंड इन्हीं के थ्रू हिडन मीनिंग को हमें खुद फाइंड आउट करना होता है। जब हम इस पोएम को पढ़ेंगे तो हमें एलिगरी का मीनिंग समझ में आ जाएगा, क्योंकि इस पोएम में हमें मोरालिटी का ही लेसन दिया गया है। और साथ ही मैं आपको ये भी बता दूं कि इसमें पर्सोनिफाइड कैरेक्टर्स हैं। पर्सोनिफिकेशन एक तरह का लिटरेरी डिवाइस होता है जिसमें हम नॉन ह्यूमन थिंग्स को ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स देते हैं। थोड़े दिन पहले हमने एक मोरालिटी प्ले को डिस्कस किया था जिसका नाम था Everyman. उसमें सभी पर्सोनिफाइड कैरेक्टर्स ही थे, जैसे कि death, knowledge, confession, fellowship etcetera. और मैं आपको ये भी रेकमेंड करूँगी कि इस पोएम से पहले आप उस प्ले को भी एक बार चेक कर लें, क्योंकि ये प्ले भी एलेगरी की एक बेस्ट एग्जाम्पल है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और ये जो हमारी पोएम है Piers the Plowman, ये अनराइम्ड एलिट्रेटिव वर्ड्स में लिखी गई है। इसमें पियर्स नाम का एक प्लाउमैन है। प्लाउमैन आप समझती होगे जो खेतों में हल चलाते हैं। एंड Piers Plowman रिप्रेजेंट करता है हार्ड वर्क को। एंड इस पोएम का मेन कैरेक्टर है विल, जो कि इसका नरेटर भी है। एंड विल रिप्रेजेंट करता है ह्यूमन बीइंग्स की विल को, यानी कि इच्छा को।
तो ये थी इस पोएम से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें, ये बतानी ज़रूरी थी क्योंकि अगर हम इन्हें ना समझते तो हमें पोएम समझने में थोड़ी सी डिफ़िकल्टी होती। तो अब हम इस पोएम की स्टोरी पे आते हैं। तो इसका प्रोटैगनिस्ट है विल। वो पूरी दुनिया में ऐसे ही घूमता रहता है एंड वो बहुत सारे सपने भी देखता है। वो ह्यूमन बीइंग्स की विल को रिप्रेजेंट करता है। तो ऐसे ही एक दिन वो नदी किनारे बैठा होता है एंड वहाँ पे वो गहरी नींद में सो जाता है एंड फिर उसे एक सपना आता है। तो इस सपने में वो एक बड़ा सा फील्ड देखता है जो कि एक हिल एंड एक वैली के बीच में होता है। तो यहाँ पे हिल सिंबलाइज करती है हेवन को एंड वैली सिंबलाइज करती है हेल को एंड इन दोनों के बीच में जो जगह है यानी कि हमारी अर्थ, वो उसका सपना देख रहा है। तो यहाँ पर लोगों को थ्री कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। पेजेंट्री जो कि वर्कर्स होते हैं, क्लर्जी यानी कि चर्च पीपल एंड नाइटहुड यानी कि किंग एंड सोल्जर्स। तो वो वहाँ पे कुछ रैट्स को देखता है जो कि आपस में बात कर रहे हैं। वो अपने रूलर से बिल्कुल भी खुश नहीं है, वो उन्हें बहुत टॉर्चर करता है। तो उनका रूलर है एक कैट जो कि सिंबलाइज करता है एक डिस्पोटिक किंग को। तो उनमें से ही एक रैट सजेस्ट करता है कि हमें कैट के गले में घंटी बांध देनी चाहिए ताकि जब वो आए तो हमें पता चल जाए और हम यहाँ से भाग जाएं। लेकिन ये काम करने के लिए हिम्मत चाहिए थी एंड वो सभी डर रहे थे। तो उनमें से एक सीनियर रैट उन्हें समझाता है कि या तो हमें ये काम करना होगा, अदरवाइज़ हमें कैट को मार डालना होगा, और अगर हम इसे मारते हैं तो कल हमें रूल करने के लिए कोई और आ जाएगा एंड क्या पता वो हमें और टॉर्चर करे। तो वो सब उसकी बात सुनकर अपने इस प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए रेडी हो जाते हैं। तो अभी रैट्स का सीन यहाँ पे ख़त्म हो जाता है एंड विल अपने आप को फिर से उसी फील्ड में पाता है जहाँ पर वो एक ब्यूटीफुल वुमेन से मिलता है जिसका नाम होता है होली चर्च, जो कि रिप्रेजेंट करती है गॉड को। वो विल को बहुत सारे मॉरल लेसन्स देती है एंड विल और ज़्यादा क्यूरियस हो जाता है। वो जानना चाहता है कि वो ट्रूथ को कैसे पहचाने एंड ईवल से दूर कैसे रहे। तो होली चर्च उसे एक वेडिंग सीन दिखाती है। यहाँ पे शादी होने वाली है मीड की। मीड सिंबलाइज करती है वेल्थ को। वेल्थ होली चर्च की सबसे बड़ी दुश्मन है, लेकिन फिर भी उस टाइम बहुत सारे क्लर्जीमैन वेल्दी थे, वो अपनी रिलीजियस ड्यूटीज़ को फुलफिल नहीं कर रहे थे। गॉड ने मीड को इंस्ट्रक्ट किया था कि तुम ट्रूथ से शादी करो, लेकिन वो फॉल्स से शादी कर रही थी। और फॉल्स के कुछ फ्रेंड्स जैसे कि गायल, लायर, ग्रीड, साइमनी भी वहाँ पे आए हुए थे। तो वहाँ पे एक पर्सन आता है जिसका नाम होता है थियोलॉजी। वो उन्हें कहता है कि तुम लंदन कोर्ट में जाओ, कॉन्शियस से जाके पूछो क्या तुम्हारा एक दूसरे से शादी करना ठीक है। तो कॉन्शियस सिंबलाइज करता है नाइट को। नाइट नोबलमैन होते थे जिनका मिलिट्री में अच्छा खासा रैंक होता था। तो वो अब पहुंचते हैं लंदन कोर्ट में एंड किंग से बात करते हैं, लेकिन किंग को फॉल्स के बैड इंटेंशंस के बारे में पहले पता होता है, इसीलिए फॉल्स मीड को वहीं पर छोड़कर भाग जाता है। तो अब किंग उसे ऑफर करता है कि तुम मेरे कुछ नाइट्स में से एक से शादी कर लो कॉन्शियस से, लेकिन वो उससे शादी करने के लिए रेडी नहीं होता। वो कहता है कि पहले मैं रीज़न से बात करूंगा, रीज़न उसका कंपेनियन होता है। तो अब रीज़न भी वहाँ पे आ जाता है, लेकिन किंग अब दो पर्सन्स का केस सॉल्व करने लग जाता है। ये दोनों होते हैं पीस एंड रॉन्ग। पीस ने रॉन्ग पे इल्ज़ाम लगाए हैं कि इसने कुछ गलत काम किए हैं।
लेकिन रॉन्ग के लॉयर्स विट एंड विजडम उसे डिफेंड करते हैं। तो यहाँ पे मीड पीस को रिश्वत देने की कोशिश करती है कि रॉन्ग पे लगाए चार्जेस वो वापस ले ले। ये देखकर किंग को और गुस्सा आता है एंड वो उन्हें सीवियरली पनिश करता है। तो यहाँ पे विल का ये ड्रीम खत्म हो जाता है एंड वो उठ जाता है। तो अब विल एक और सपना देखता है एंड अपने इस सपने में भी वो उसी फील्ड को देखता है जो कि उसने फर्स्ट ड्रीम में देखा था। तो वो वहाँ पे रीजन को देखता है। रीजन के सामने सेवन डेडली सिंस खड़े हैं जो कि अपने सिंस के लिए रिपेंट करना चाहते हैं। तो रीजन उन्हें रिपेंटेंस के सामने रिमोर्स करने को कहता है और रिपेंटेंस उन्हें कहता है कि तुम लोग ट्रूथ को ढूंढो। तो अब वो लोग ट्रूथ को पाने के लिए पिलग्रिम के पास जाते हैं। पिलग्रिम होता है तीर्थ यात्री, लेकिन वो कहता है कि मुझे ट्रूथ के बारे में कुछ भी नहीं मालूम। तो अब वो लोग जाते हैं Piers the Plowman के पास, जो कि ट्रूथ का फॉलोअर है एंड वो ट्रूथ की लैंड पे ही काम करता है। तो Piers the Plowman कहता है कि मैं तुम लोगों को ट्रूथ का रास्ता तो ज़रूर दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले तुम लोगों को मेरे फील्ड में काम करना होगा, मेहनत करनी होगी। तो उनमें से कुछ लोग मेहनत करते भी हैं, लेकिन कुछ लोग बहाने बनाते हैं। तो उन लोगों को लेसन सिखाने के लिए पियर्स हंगर को बुलाता है, यानी कि भूख। तो जो लोग कोई काम नहीं कर रहे थे, जब उन्हें भूख लगती है तो उन्हें रियलाइज़ होता है कि हमें काम करना पड़ेगा, फिर ही हमें कुछ खाने को मिलेगा। तो उनमें से कुछ लोगों की मेहनत को देखते हुए ट्रूथ पियर्स को एक पार्डन लिख के दे देता है कि मैंने उन लोगों को माफ़ कर दिया। पार्डन मीन्स माफ़ी। तो अब एक प्रीस्ट पियर्स को कहता है कि मुझे भी पढ़कर सुनाओ कि पार्डन में क्या लिखा है, तो वो उसे सुनाता है। ये पार्डन सिर्फ टू लाइंस की होती है, तो प्रीस्ट को लगता है कि ये फेक है, तो वो दोनों आर्ग्यू करने लग जाते हैं एंड इसी दौरान विल फिर से उठ जाता है। तो यहाँ पर राइटर हमें ये बात कन्वे करना चाह रहे हैं कि उस टाइम क्लर्जीमैन मॉरल वैल्यूज़ जैसे कि ट्रुथ एंड हार्डवर्क को इम्पोर्टेंस नहीं देते थे। बातें स्क्रिप्चर्स में लिखी थी वो उन्हें इम्पोर्टेंस नहीं दे रहे थे, वो बस अपने आप को सुप्रीम मानते थे कि जैसा उन्होंने कह दिया वही सही है। तो अब एक दिन विल ऐसे ही घूम रहा होता है एंड उसे दो फ्रायर्स मिलते हैं। चर्च में जैसे प्रीस्ट एंड मंक्स होते हैं वैसे ही होते हैं फ्रायर्स। तो विल उनसे कहता है कि मुझे डू वेल के बारे में जानना है। डू वेल सिंबलाइज करता है मेहनत को, हार्डवर्क को। तो वो फ्रायर्स उसे बड़े एरोगेंट वे में कहती हैं कि डू वेल तो सिर्फ हमारे साथ ही रहता है। तो उनकी ये बात सुनकर विल डिसाइड करता है कि मैं डू वेल को खुद ही ढूंढूंगा एंड इसके लिए वो दूर जंगल में चला जाता है। तो वहाँ पर एक जगह वो रेस्ट के लिए रुकता है एंड फिर वो एक दूसरा सपना देखता है। तो इस ड्रीम को हम नेक्स्ट video में डिस्कस करेंगे एंड आप लोग मुझे कमेंट में बताना कि आप लोगों की ये पोएम कैसे लग रही है। Till then take care and bye.